हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका SbgChannel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम B A, B Com, B S C, M A, M Com, M S C के न्यू एडमिशन के बारे में। तो दोस्तों आज की जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है, अगर हमने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन करा लिया है तो क्या CLC Round में भी रजिस्ट्रेशन कराना होगा या नहीं कराना होगा, तो इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो यार अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, ऐसी जानकारी पाने के चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। साथ ही इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो, जो भी आपके डाउट होते हैं इंस्टाग्राम मैसेज के द्वारा पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो है फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन करा लिया है। तो दोस्तों अगर आपने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन करा लिया तो CLC Round, दोस्तों फर्स्ट राउंड के बाद में कौन सा राउंड स्टार्ट होता है, CLC Round start होता है, जैसा कि आपको पता होगा। और CLC Round UG का स्टार्ट हो चुका है, CLC Round UG का स्टार्ट हो चुका है, 16 सितंबर लास्ट डेट है। और CLC Round PG का भी स्टार्ट होने वाला है जो कि 17 सितंबर से हमारा स्टार्ट हो जाएगा। ओके, CLC Round. अब दोस्तों बात आती है कि जिनका फर्स्ट राउंड में एडमिशन, जिन्होंने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन करा लिया है या जिनका फर्स्ट राउंड में कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, किसी भी कारणवश या अलॉट हो गया था तो वह एडमिशन नहीं ले पाए थे, तो अब वो क्या कर रहे हैं, CLC Round का वेट कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों क्या है, CLC Round में उन्होंने करा लिया है रजिस्ट्रेशन। क्या करा लिया है, रजिस्ट्रेशन करा लिया है। तो दोस्तों अब बात आती है फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन करा लिया है तो क्या CLC Round में भी रजिस्ट्रेशन कराना होगा या नहीं कराना होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन करा लिया है तो CLC Round में रजिस्ट्रेशन कराने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं, न्यू कैंडिडेट अगर आपने फर्स्ट राउंड में कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है, कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है, तो आपको ओनली एक काम करना है, आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा। जो न्यू कैंडिडेट हैं CLC Round में न्यू रजिस्ट्रेशन कराना होगा, इसके बाद में न्यू Choice Filling करानी होगी और इसके बाद में आपको कराना होगा वेरिफिकेशन। क्या कराना होगा, अपने फॉर्म का वेरिफिकेशन। लेकिन जो पुराने कैंडिडेट हैं, कौन से कैंडिडेट, पुराने यानी कि ओल्ड, तो उनको क्या करना है, CLC Round के लिए न रजिस्ट्रेशन कराने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। ओनली उनको क्या कराना होगा, ओनली उनको Choice Filling कराना होगा और वेरिफिकेशन कराने की भी कोई भी आवश्यकता नहीं है, यानी कि उनको वेरिफिकेशन भी नहीं कराना होगा। तो अच्छे समझ में आ गया होगा। ओल्ड स्टूडेंट्स हैं यानी कि फर्स्ट राउंड में जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करा लिया है उनको रजिस्ट्रेशन कराने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, उनको ओनली Choice Filling कराना है, वेरिफिकेशन भी नहीं कराना है। ओके दोस्तों, उम्मीद कर रहा हूँ यही थी छोटी सी जानकारी जो आपको अच्छे समझ में आ गई होगी। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी से लाइक कर देना है और दोस्तों के साथ में शेयर कर दें, जिससे क्या आपके सभी दोस्तों में ये जानकारी फैल सके और बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको इस बारे में नॉलेज नहीं है तो इस बारे में उनको नॉलेज मिल सके। ओके, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना है। अब वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त, मिलते हैं इस वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।